उत्तरप्रदेश के आयोध्या में 23 अक्टूबर को दिपावली के मौके पर होने वाले दिपोच्जों को लेकर खास तयारियां कर दी गई हैं वर्षों से हो रहे दिपोच्जों में इस बार खुद पीयम नरेंदर मोधी शामिर होने वाले हैं अयोध्या में पियम मोधी की सियात्रा को लेकर यूपी सरकार अलर्ट पर आ गई है 23 अक्टूबर को होने वाले दिपोट्सों में कुल 15 लाख दिये जलाने का लक्ष रखा गया है इस दिपोट्सों को खाज बनाने के लिए अब सरकार ने बड़ी तयारी शुरू की है माना जा रहा है कि इस दिपोट्सों में पधान मंद्री नरेंद्र मोधी भी शामिल होंगे इसके अलावा दुनिया भर के देशों से तमाम महमानों को भी दिपोट्सों का अनुभव करने के लिए बुलाया जाएगा वी वी आईपी मोव्मेंट को देखते हुए योगी सरकार ने सुरक्षा और अन इंतिजामों को लेकर बड़ी तयारियां शुरू की है पीम के आगमन से पहले 19 अक्टूबर को सीम योगी खुद अयोध्या जाएंगे और यहाँ पर इंतिजामों की समिक्षा करेंगे सीम के साथ योगी सरकार के कई अफसर भी शामिल होंगे पीम के आगमन को लेकर अयोध्या में सुरक्षा से लेकर साफ सफाई और दीपोच्षों के सभी इंतिजामों को फुल प्रूफ बनाया जा रहा है यह पहला मौका होगा जब दीपोच्षों में खुद प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी शामिल होंगे बीते साल तक इस आयोजन में सीम योगी हिस्सा लेते थे लेकिन इस बार पीम के आगमन को देखते हुए आयोध्या में विहंगम तैयारियां होंगी ये बात तैं है NBT Online की रिपोर्ट